माननिय स्वास्त मंत्री जी मेरे समक्ष हैं तो मैं सीधे समबाद करूँ पहले लॉकडाउन के बाद आपका रेडियो और मोबाइल मेसेज बदल गया आपने कहना शुरू किया बीमारी से लड़ो बीमार से नहीं लेकिन तब तक नुकसान हो जगया था देश में लोग बीमार से लड़ने लगे थे एक राज्य है जहां सिंगल सोर्स नाम का एक जेटा आने लगा और भी टेलिविजन डिबेट्स देख लीजिए उस दौर की वो हमारे बौने कद को दर्शाता है मानने मंत्री मोहद है आप मैं जानता हूँ आपके नेत्रित में पूरा देश हम सब मिलकर के कोरोना संक्रमन से तो निकल लेंगे आज नहीं तो कल लेकिन ये जो जहर हमारे समाज में भो दिया गया उससे कब निकलेंगे मुझे मैं भरो से मंद नहीं हूँ एक राज और है मेरा ही राज उन्होंने मजदूरों को ही कह दिया कि करोना केरियर है तमाम तरह की बाधाएं खड़ी की गई बबॉनिक प्लेक के वक्त में आया हुआ ये कानून जिसको आप आज एमेंड कर रहे हैं आप मानेवर्त लोकमान तिलक का या उस दोर का इतिहास पढ़िए ये कई दफा आर्भीट्रेडी एरेस्स को भी का भी एक सबब बन जाता था लोगों इस पर विस्तार से लिखा है अभी हाल में उत्तर प्रदेश में आपके ओर्डिनेंस को इन्वोक करके अंटी-CAA प्रोटेस्टर्स अरेस्ट किये गए हैं अब मैं कुछ मूल जो एक्ट में चीजे हैं उस पर आता हूं साहा The Act दसेत्स एक सब साहतना हूं साही है यह इसक्वाशा दोगसर प्रोटेस्ट फेशन को इस पर थोड़ा जचार कर लीजेगा The Act लोग सेम्ध्रेशं पर इस पर थोड़ा विल इचार कर लीजेगा The Act आप लोग हम तर आप लौबन में आप तरा आप कर लिगा बिध्य एक नागरिकों के obligation की बहुत विस्तार से बात करता है महामारी के दौरान लेकिन सरकार और सरकारों के दायत और कर्तब पर मैं समझता हूँ थोड़ा मौन है थोड़ी चुप्पी है महामारी के दौरान सरकार को हासिल और समीत अधिकार देने के संदर्व में आप नागरिकों के मानव अधिकार को भी देखिए गसका मैंने जिक्र किया था पहले Act of Violence को आप सिर्फ महामारी के दारान छोड़ रहे हैं मैं समझता हूँ कि इसको थोड़ा Spread over किया जाए क्योंकि महामारी कब शुरू हुई कब खत्म हुई इसको अगर हमने ambiguity में छोड़ा तो थोड़ी मुश्किल होगी सर एक टिपनी और करता हूँ मेरा मानना है सर doctors, nurses, healthcare professionals ये सारे इस लगाई में हैं आप अच्छा कर रहे हैं कि उनको एक sense of protection दे रहे हैं सर लेकिन सर मैं आपको कई राजियों को दारन दे सकता हूँ महीनों से तनखाने ही मिली है nurses हरताल पे हैं doctors हरताल पे हैं ये मैं मानता हूँ प्रतीक का महत्व है कि पुश्प वर्षा हो ये प्रतीक महत्वण होते हैं कभी-कभी लेकिन प्रतीक को अंत नहीं माल लेना चाहिए कि पुश्प वर्षा कर दी अब और कोई हमारा obligation नहीं है मैं समझता हूँ सर हम लोग प्रतीकों में जीने लगे हैं ताली थाली पुश्प वर्षा ये सब जरूरी है लेकिन इसे जादा जरूरी है इंसानी जिन्दगियों में दखल देना उनके जिन्दगी के कोहराम को बचाना और मैं समझता हूँ वहाँ सर थोड़ी कमी रही है और आखरी में फिर मैं एक कह करके खत्म करूंगा एक बार सर आप मानिय स्वास्तमंत्री जी बहुत संजीदा वेक्ती हैं आप अब खुद याद कीजिए कि मार्च और अपरील के महिने में हमारे टेलिवीजन पर क्या चल रहा था हम कोरोना संक्रमन से नहीं लड़ रहे थे हम लड़ रहे थे अपने लोगों से ठेले वाले पर अटैक हो रहा था उनकी सबजियों को फेका जा रहा था सर हर जिंदगी महतुपुर्ण है और ये क्यों हुआ मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं सर एक वज्यानिक द्रिष्टिकोंड से अगर हमने शुरू से ये लड़ाई लड़ी होती तो हमारे समाज में इतने बाड़े नहीं होते इतने बैरिकेट्स में होते सोच और समझ में इतनी संक्रनता नहीं होती आज हम सर फिर से मैं कहूंगा हम बीमारी से कम बीमार से ज़्यादा लड़ रहे हैं हमने कोरोना को ऐसा बना दिया कि हर आदमी मार्च और अप्रिल के मेहने में पाजिटिव होने के बाद भी बताता नहीं था अरे मैं कोरोना पाजिए इसलिए मैं इन बातों को का करके अपनी बात खत्म करता हूँ मानिय मंत्री महदा ध्यान रखिएगा जय है अगर आपको हमारे वीडियोज पसंद आए तो प्लीज लाइक करें, सस्क्राइब करें और शेयर करें